राजधानी भोपाल सहिक मध्यप्रदेश के अधिकांश जिलों में मानसून की विदाई से पहले सक्रियता देखने को मिली है। रविवार को कैच्मेंट एरिया में हुई बारिश के बाद सोमवार सुभभधदा और कलिया सोत डैम के एक-एक गेट खोले गए जिससे जल स्तर में बढ़ोतरी हुई है। दोर देखने को मिला। रविवार को भोपाल में दिनधर धूप खिलने के बाद अचानक बादल चा गए और रात को तापमान में भी हलकी गिरावट देखने को मिली। लगातार हो रही बारिश की वजह से शेहर के सभी तालाब और डैम लबालब भर चुके हैं। नमस्कार में चकवाती मौसा विज्यानी पिछले 14 गंटों में पूरू मद्र बुदेश में स्कैटर रेंड़ पादा पश्चिव मद्र बुदेश में वाइट स्प्रे रेंफाल गाया है। पर बना हुआ है। इसकी चलते हैं जो पैड़ा जिनका फॉर्कास्ट है उसमें आप जो सब्सक्राइब के देशक्ते बरवानी अधिराज़ पूर जहाबवा धार इन जिनों में कहीं कहीं हैवी रेंफॉल देख्टी को मिलेगा बाकी देगा थंडर्स्टाम में कमी देखने को लेगी रेंफॉल मॉसम ने पिछले कुछ दिनों से करवट बदली हुई है जिसका असर मध्यम से तेज बारिश के रूप में देखने को मिल रहा था इस दोरान भोपाल में 2.5 इंच से ज्यादा बारिश दर्स की गई मौसम विभाग ने तापमान में हल मौसम वैग्यानिकों के अनुसार कल के बाद मानसून की विदाई का सिलसिला शुरू हो जाएगा जिससे तापमान में एक बार फिर से बदलाव देखने को मिल सकता है रविवार रात को कैच्मेंट एरिया में हुई बारिश के बाद धोपाल के भदभदा और कलियासोत डैम के एक से एक गेट सुमवार सुबह खोले गए सुबह भदभदा डैम का एक गेट खोला गया जिसके कुछ देर बाद कलियासोत डैम का भी एक गेट खुला इसके अलावा केरवा डैम के गेट से भी पानी चलक रहा है इस सीजन में कलिया सोत डैम के गेट 14 बार खोले जा चुके हैं जबकि भदभदा डैम के गेट भी 10 वी बार खोले गए हैं इन डैमों का भर जाना एक अच्छी खबर है खास कर खेती और पीने के पानी के लिए पिछले कुछ साल में सूखे की स्थिती के चलते इस साल की बारिश ने किसानों और स्थानिय निवासियों को राहत दी है